नमस्कार, मैं MahaVastu आचार्य व सर्टिफाइड ट्रेनर रूपम गर्ग। आज मैं आपको बताऊंगी कि स्वास्तिक क्यों बनाया जाता है, स्वास्तिक का महत्व क्या है, किस दिशा में बनाना चाहिए और किस रंग से बनाना चाहिए। अत्यंत प्राचीन काल से ही स्वास्तिक को बहुत शुभ मंगल माना गया है। कोई भी आप शुभ कार्य करने लगते हैं तो सबसे पहले स्वास्तिक बनाया जाता है। आपने नई गाड़ी ली, आप मंदिर जाते हैं, पंडित जी सबसे पहले उस पर स्वास्तिक बनाते हैं। आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों? आप घर में कोई पूजा, कोई हवन कराते हैं, पंडित को बुलाते हैं, वो सबसे पहले पूजा में स्वास्तिक बनाते हैं, ऐसा क्यों? किसी भी पूजा, कोई भी मेडिटेशन, कोई भी योगा, कोई भी हीलिंग प्रोसेस, सबका एक ही पर्पस है। जो ब्रह्मांडीय समीकरण है उसके साथ आत्मसात होकर संतुलन बनाना, यानी कि जो यूनिवर्सल कॉस्मोस इक्वेशन है उसके साथ इनसिंक में आकर बैलेंस बनाना। क्योंकि कोई भी समस्या, कोई भी प्रॉब्लम जो ये इम्बैलेंस है, असंतुलन है, इसके कारण होती है। किसी भी स्पेस को आप संतुलन इन सिंक में ला सकते हैं यूनिवर्सल कॉस्मोस इक्वेशन के उस स्पेस में सिर्फ स्वास्तिक बनाने भर से। उस स्पेस में अगर आप स्वास्तिक बनाते हैं तो वो स्पेस उस यूनिवर्सल कॉस्मोस इक्वेशन के इन सिंक में आ जाती है। क्योंकि जो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, ये सारी समस्याएं हैं, ये असंतुलन, इम्बैलेंस के कारण होती हैं। कोई भी स्पेस को आप यूनिवर्सल कॉस्मोस इक्वेशन के इन सिंक में ला सकते हैं मात्र भर उस स्पेस में स्वास्तिक बनाकर। क्योंकि स्वास्तिक की जो मूल आकृति की उत्पत्ति है वह ब्रह्मांडीय शक्ति को चलाने वाले समीकरण से होती है। कुछ सेकंड्स के लिए आप उस परमात्मा से जुड़ सकते हैं स्वास्तिक बनाकर। अलग-अलग दिशाओं में स्वास्तिक का अलग-अलग इफेक्ट होता है, अलग-अलग प्रभाव होता है। N N E zone of immunity या हेल्थ, जिसको हम जोन ऑफ हेल्थ और इम्यूनिटी कहते हैं, जब आपको ऐसा लगता है कि आपके यहाँ कोई बीमार है, उसकी रिकवरी स्पीड नहीं पकड़ रही है, उसकी रिकवरी नहीं हो रही है, तो उसकी स्पीड, उसकी रिकवरी को स्पीडन अप करने के लिए आप वहाँ पर स्वास्तिक बनाइए, नीले रंग से वहाँ पर स्वास्तिक बनाइए। अगला जोन है north east, zone of clarity, zone of meditation. अगर आपको लग रहा है आपको मेंटल पीस नहीं मिल पा रहा है, आपको शांति नहीं मिल रही है, तो आप नॉर्थ ईस्ट में नीले रंग से स्वास्तिक बनाइए, फिर आपको इनर पीस मिलेगा। अगर आपको ऐसा लग रहा है आप लोगों से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, आपके रिलेशंस लोगों से कनेक्टिविटी नहीं है, तो आप ईस्ट दिशा में हरे रंग से स्वास्तिक बनाइए, आपकी कनेक्टिविटी इम्प्रूव होगी।
ESC zone of churning, anxiety, अगर आपको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी, टेंशन रहती है तो आप ईएससी में स्वास्तिक का निशान बनाइए हरे रंग से, आपकी एंग्जाइटी कम हो जाएगी। अगर आपको ऐसा लगता है आपका बच्चा पढ़ता नहीं है, उसका फोकस नहीं है, उसका फोकस बढ़ाने के लिए W S W west south west में पीले रंग से स्वास्तिक बनाइए। अगर आपको ऐसा लग सफोकेटेड फील होता है, आपके अंदर भरा पड़ा है वो आप निकाल नहीं पा रहे, तो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में पीले रंग से स्वास्तिक बनाइए, तो आपके अंदर जो सफोकेशन भरा हुआ है वो निकलेगा। परंतु एक बात का ध्यान रखिए, अगर आपका बच्चा पढ़ता है फिर आपने स्वास्तिक लगा दिया फिर भी प्रॉब्लम है, क्योंकि सारी रेमेडीज़ नहीं लगानी है। जहाँ समस्या है वहीं पे उस रेमेडी को लगाना है, वही दवाई लेनी है, उसी का उपचार करना है। बिना बात के ऐसा नहीं कि सारे जोन्स में स्वास्तिक लगा दिया। स्वास्तिक लगाइए जहाँ से समस्या है और जो आपको, जहाँ पे आपको करेक्शन की ज़रूरत है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए आपको इस वीडियो से कैसे लाभ हुआ। धन्यवाद।
हर घर होगा MahaVastu.